आप सभी का स्वागत है हमारे और एक नए वीडियो में दोस्तो आज की वीडियो में आप सभी को हम बताने वाले हैं MIY12 बीटा आपडेट के बारे में कि यह बीटा आपडेट आप सभी के डिवाइज में सबसे पहले कौन से डिवाइज में देखने को मिलेगा तो दोस्तो आज की वीडियो में आप सभी को यह फूल इंफरमेशन बताने वाले हैं और दोस्तो आप सभी को यह भी बताने वाले हैं कि बीटा आपडेट का MIY12 बीटा आपडेट आपके डिवाइज में देखने को मिलेगा या नहीं और मिलेगा तो कब तक देखने को मिलेगा आज की आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आके हमार चनलों को सस्क्राइब कर ले यो कि हमएर सब्सक्राइब कर ले तो दोस्तों सब्सक्राइब है दोस्तो आप सुभी को में बात बता दना चाहते कि आप से पाइब कर दिया गिए सभी डिवाइस के लिए तो दोस्ते अगर आपने इस मैं पाइलोट टेस्टर नहीं किया है तो मैंने वीडियो बना दिया है आप लोग पर से जाके यह जानकारी प्राप्त कर सकते हो कि आपको कैसे मैं पाइलोट टेस्टर को रेइश्टर करना है और दोस्तों आप सभी को बता दना चाहते हैं कि सबसे पहले कौन सी डिवास को अगर आप लोग आप टेस्टर को रेइश्टर करना के लिए आप सभी को कुछ डिवास के नाम देखने को मिलेंगे जिनको बीटा अपडेट मिलने वाला है सबसे पहले तो दोस्तों मैं स्क्रीन सोट दे दूंगा मैं आप सभी को बता भी देता हूं सबसे पहले रेड्मी न बात करते दोस्तों मेरे इंडियन डिवास की यूजर हैं जिनका कहना है कि जिनके पास यह सारे डिवाइज नहीं है कोई अधर डिवाइज है तो उनको क्या बीटा अपडेट देखने को मिलेगा या नहीं तो दोस्तों आप सभी पता है राउंड वान राउंड टू राउ और पुराने स्मार्ट फोने हो सकता उनके डिवाइस का नाम अगर हमारे लिष्ट में नहीं आप सभी को मिण स्मार्ट फोण का बीटा अपडेट हो सकता है प्रवााइज कर दे पर उनसेस cooling का नाम नहीं एरांड टू के डिवाइज में पर राउंड टू में जितने मितने आप लोग इस वीडियो को पाउस करके देख लेना कि आपके डिवाइस का नाम है इस लिष्ट में या नहीं और दोस्तों बात करते हैं कि आप सभी ने अगर इस एमाय पालोट टेश्टों को रजिस्टर नहीं किया है तो प्लीज रजिस्टर कर लें क्योंकि आप सभी को एम आप लोगों का काम है कि आप लोग पाईलोट टेश्टर को रेजिस्टर कर दें उसका सावमी देखते हैं कौन से डिवाइस को अपडेट करना है या नहीं जिहां दोस्तों आप सुभी ने सही सुना तो दोस्तों आपको अगर इसी तरह से लेटेट हमें से वीडियो चाहि पहिंद बंदे मातरम